KL RAHUL के लिए डोमेस्टिक क्रिकेट जो है संजीवनी बूटी का काम कर गया, क्योंकि जब वो देश के लिए खेल रहे थे, इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे थे, उस वक्त उनके बल्ले से रन नहीं निकले, विकेट कीपिंग का मौका नहीं मिला, फील्डिंग में कुछ खास कमाल नहीं कर पाए, चारों ओर से आलोचनाएं, ट्रोलिंग, इनका शिकार हो रहे थे हमारे KL RAHUL. लेकिन जैसे ही KL RAHUL डोमेस्टिक क्रिकेट में जाते हैं, उनकी टीम देखिए फाइनल में जाती है और उसमें भी उनकी अर्धशतकीय पारी होती है जिसके बदौलत टीम फाइनल में जाती है। हम बात कर रहे हैं syeed mushtaq ali ट्रॉफी की। आप सब जानते होंगे ये वो ट्रॉफी टूर्नामेंट चल रहा है जिसने कई सारे क्रिकेटर्स के क्रिकेट में सुधार लाकर रख दिया और कई है जिनको कोई असर ही नहीं पड़ा, उनका नाम भी आप बेहतर जानते हैं। लेकिन बात यहाँ पर करते हैं जिनकी भलाई हुई है क्रिकेट में। इसमें KL RAHUL सीधा डोमेस्टिक क्रिकेट में गए जब हम इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के साथ खेल रहे थे टी ट्वेंटी, उसके बाद वहां से KL RAHUL को syeed mushtaq ali ट्रॉफी में भेजा गया। bcci का कहना था कि डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना बेहतर होगा उनके लिए, और क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के साथ हम टी ट्वेंटी खेलने वाले छः दिसंबर से, और उसके लिए अगर हम अगर प्रिपेयर अभी से रहते हैं, प्रिपेयर रहते हैं तो आने वाला वक्त बेहद अच्छा भी हो जाएगा केएल के लिए। लेकिन केएल जैसे ही जाते हैं टीम में 66 रन की पारी खेलते हैं, छियासठ रन की, 50 प्लस, और देखिए टीम अब फाइनल में है। और आज इस पर बात करते हैं हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी के साथ। KL RAHUL वो नाम है सर जो देश के लिए जब खेल रहे थे ना रन बना पाए, ना फील्डिंग कर पाए ठीक से, ना ही विकेट कीपिंग का मौका मिला, गेंदबाजी तो करते ही नहीं।
जी।
लेकिन <clears throat> इन सब के बीच कुछ खास प्रदर्शन नहीं रहा, स्ट्राइक रेट भी गिर गया उनका। लेकिन जैसे ही डोमेस्टिक क्रिकेट में गए, syeed mushtaq ali ट्रॉफी खेली, दो दिन पहले हरियाणा के साथ मैच था कर्नाटक का, कर्नाटक की तरफ से खेलते हैं केएल, और जब युजवेंद्र चहल की टीम को उन्होंने हराया, उसके बाद देखिए हम सीधा फाइनल में वो KL RAHUL गए, KL RAHUL की टीम कर्नाटक गई है और अब वो तमिलनाडु से भिड़ेगी।
जी। जी।
क्या कहेंगे KL RAHUL के अर्धशतकीय पारी के लिए?
देखिए, बिल्कुल, और ये बहुत ही बड़ी बात आपने शुरुआत में कही कि डोमेस्टिक क्रिकेट का जो लाभ केएल ने उठाया है, बिल्कुल वो जो सीनियर्स प्लेयर हैं, खासकर ऋषभ पंत का जिक्र मैं ज़रूर इसमें करना चाहूँगा कि उनको ज़रूर केएल से सीख लेनी चाहिए, सबक लेना चाहिए कि वो किस तरह से, बिल्कुल हालांकि वो तो इंजर्ड हैं, लेकिन फिर भी आपने सही कहा शुरुआती मैच में वो भी जल्दी आउट हुए, लेकिन मैं ऋषभ पंत के बारे में ज़रूर कहना चाहूँगा क्योंकि वो दोनों ही टी ट्वेंटी और वनडे टीम का हिस्सा है।
शिखर धवन, हम्म बिल्कुल
तो बिल्कुल ये एक ऐसा मौका होता है जहाँ पर आप बिना किसी दबाव के अपनी बैटिंग को, अपने प्रदर्शन को बेहतर कर सकते हैं। लेकिन जिस तरह से केएल ने अपने आप को साबित किया है, केएल ने जो अपने आप को दोबारा रिस्टैब्लिश किया है, क्योंकि लगातार उनकी बल्लेबाजी कौशल पर भी सवाल उठ रहे थे, क्योंकि एक आध पारी को अगर छोड़ दिया जाए तो लगभग लगभग उनकी जो स्थिति थी वो भी कोई बहुत बेहतर नजर नहीं आ रही थी मैदान पर, लगातार सवाल उनको लेकर भी उठ रहे थे।
जी हाँ, नहीं थी
लेकिन फिलहाल जिस तरह से आत्मविश्वास उनका वापस आता हुआ नजर आ रहा है, डोमेस्टिक में लगातार उनके बल्ले से रन निकल रहे हैं, ये टीम इंडिया के लिए अच्छी खबर है। और साथ में ये खबर भी है कि जब एक बल्लेबाज रन बनाता है तो उसका आत्मविश्वास बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, बेहतर हो जाता है।
बिल्कुल।
तो बिल्कुल ये देखना दिलचस्प होगा कि केएल जब वेस्ट इंडीज के खिलाफ जब मैदान में उतरेंगे तो उसका किस तरह का लाभ उठाते हैं और किस तरह का जो चार्ज पूरी तरह से नजर आ रहा है, एकदम बिल्कुल जो एकदम उनके अंदर एनर्जी नज़र आ रही है पूरी तरह से और जो पॉजिटिविटी नज़र आ रही है वो किस तरह से मैदान पर दे, देखने को मिलेगी वो देखना भी दिलचस्प होगा। लेकिन फिलहाल केएल अब बेहतर तरह से अपने आप को मजबूत कर पा रहे हैं, क्योंकि देखिए कोई भी पारी जब इस तरह की निकल कर सामने आती है तो कहीं ना कहीं बल्लेबाज के अंदर जो खोया हुआ आत्मविश्वास होता है, जो एक तरीके से डिमोटिवेट हो गया होता है, वो दोबारा रिस्टैब्लिश हो जाता है।
केएल वही खिलाड़ी हैं अमन साहब, खिलाड़ी वही हैं केएल। जब I think Bangladesh के साथ हम खेल रहे थे टी ट्वेंटी, उस वक्त KL RAHUL को बैटिंग भी मिली।
जी।
दिल्ली में भी जब हम खेल, दिल्ली राजकोट और नागपुर में जब हम खेल रहे थे तो KL RAHUL ने कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया।
जी।
साउथ अफ्रीका के साथ भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं रहा, लेकिन डोमेस्टिक क्रिकेट के लिए बने KL RAHUL लोग कहते हैं, क्योंकि डोमेस्टिक क्रिकेट में हमेशा उनका अच्छा प्रदर्शन रहता है, परफॉर्मेंस रहती है। और इस बार भी देख लीजिए 66 और उन्होंने 87, मतलब जब उनके साथ में खेल रहे थे कर्नाटक एक और प्लेयर, उन्होंने दोनों ने एक ही पार्टनरशिप कर कर KL RAHUL ने सिक्सटी सिक्स मारा और 192 का लक्ष्य रखा था हरियाणा की टीम ने, उसको पार करते हुए टीम को फाइनल में पहुंचा दिया।
जी।
अब ये उनकी अर्धशतकीय पारी की बदौलत देखिए टीम कहां से कहां गई और अब फाइनल होने वाला है तमिलनाडु के साथ।
जी, बिल्कुल।
उसमें भी लोग की अपेक्षाएं होंगी, एक्सपेक्टेशंस होगा कि KL RAHUL के बल्ले से रन जरूर निकले और इसी के दम पर जब वो टी ट्वेंटी में वापस उतरेंगे 6 दिसंबर को इंडिया के साथ, इंडिया की तरफ से खेलने के लिए वेस्ट इंडीज के पर छक्के उड़ाएंगे, तो देखने वाली बात होगी।
जी, बिल्कुल। देखिए बिल्कुल, और देखिए वही बात होती है कि जब डोमेस्टिक में आप बेहतर करते हैं तो उसका फ़ायदा कहीं न कहीं इंटरनेशनल क्रिकेट में मिल जाता है, क्योंकि लगातार आप ये जो बल बल्लेबाजी करके आए होते हो, लगातार आपके प्रदर्शन में निखार आया हुआ होता है और साथ में बल्ला भी आपका साथ दे रहा होता है। तो बिल्कुल ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो लगातार आपका एक दौर रहा होता है, ख़राब दौर, उससे आपको उभरने में मदद मिलती है। और इसलिए डोमेस्टिक क्रिकेट के बारे में ज़रूर जितने सीनियर्स प्लेयर हैं वो ये कहते हैं कि जब आपका ख़राब दौर हो तो आप डोमेस्टिक क्रिकेट ज़रूर खेलिए और यहाँ से आपको आत्मविश्वास का नया जो खुराक है वो मिल जाता है।
जी हाँ। हम्म।
तो बिल्कुल केएल ने लाभ उठाया और बिल्कुल अब छः तारीख को देखने वाली बात ये होगी कि किस तरह से वो मैदान पर नजर आते हैं।
जी जी।
लेकिन मैं बस एक लाइन में ज़रूर कोट करना चाहूँगा ऋषभ पंत के लिए कि उनको भी ज़रूर सीख लेनी चाहिए कि किस तरह से अपना को दोबारा रिस्टैब्लिश किया जाए, क्योंकि आपने देखा होगा खुद भी कि दिल्ली के साथ के लिए खेले वो और दो तीन मुकाबले उनको हालांकि खेलने को मिले, क्योंकि चौबीस तारीख को रिलीज किया गया था उनको, जाइए आप डोमेस्टिक खेलिए, और उन्होंने हाँ दो दो तीन मुकाबले खेले लेकिन कुछ भी प्रदर्शन बेहतर उनका निकल कर सामने नहीं आया।
जरूर। जी हाँ, 24 को खेले, 25 को खेले थे, फिर 27 को राजस्थान के साथ खेले वो।
तो जाहिर बात है कहने हताशा तो है और हताशा ज़्यादा दर्शकों में ज़्यादा है कि आखिर उनको इतने मौके दिए जा रहे हैं फिर भी वो क्यों बेहतर नहीं कर पाया।
जी। हम्म।
तो जिस तरह संजू सैमसन का टीम में आना एक और खतरे की घंटी उनके लिए बन सकता है कि अगर आप खराब खेले तो कहीं ना कहीं संजू सैमसन को मौका मिल जाएगा और जाहिर बात है आपके ऊपर टीम से बाहर होने का भी संकट खड़ा हो जाएगा।
बिल्कुल। फिर तो विराट और शास्त्री भी नहीं बचा पाएंगे।
जी बिल्कुल, ये बात आपने सही कहा, क्योंकि लगातार इतने मौके मेरे ख्याल तो उन्हीं की बदौलत इनको मिलते हुए नजर आ रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो बिल्कुल प्रदर्शन का और परफॉर्मेंस का दबाव तो उनके ऊपर रहेगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। तो चलिए KL RAHUL के लिए बहुत शुभ समाचार, एक पॉजिटिव न्यूज KL RAHUL के लिए कि KL RAHUL ने महज 31 गेंदों पर छियासठ रन की पारी, देखिए 31 गेंद, जस्ट हाफ बॉल्स में उन्होंने 66 रन की पारी खेली, जिसके दम पर कर्नाटक की टीम syeed मुश्ताक अली ट्रॉफी के फाइनल में गई और अब भिड़ेगी सीधा तमिलनाडु के साथ। अब आने वाला वक्त केएल के लिए कैसा होगा, क्योंकि फाइनल में हम देखेंगे केएल के बल्ले से क्या कुछ रन निकलते हैं। Then उसके दम पर जब वेस्ट इंडीज के साथ खेलेंगे 6 दिसंबर को पहली बार हैदराबाद में टी ट्वेंटी, ये भी देखने वाली बात होगी KL RAHUL ने कितना ज़्यादा अपने ऊपर काम किया है, क्या निखारा अपने बैट्समैन में, बैटिंग के लाइन में, वो सब देखने वाली बात होगी। तो फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, देखते रहिए next9sports।